Hello everybody, welcome back to my channel. So आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ टॉप सिक्स ऐसी Home Remedies जो आपकी hair fall को कंट्रोल करने में हेल्प करेगा और आपकी hair growth को बूस्टअप करेगा, ठीक है। सो, आज के टाइम पे hair fall या हेयर से रिलेटेड बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम है जो हम सब फेस कर रहे हैं। सो, अगर आप hair fall को कंट्रोल करना चाहते हैं, अपनी हेयर डेंसिटी को इंक्रीज़ करना चाहते हैं, अपने बालों की थिकनेस को इम्प्रूव करना चाहते हैं, अपने बालों को नेचुरल तरीके से सिल्की स्मूथ शाइनी करना चाहते हैं, अपने बालों की हेल्थ को इम्प्रूव करना चाहते हैं, तो आज के इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बहुत ही सिंपल और आसान रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जिसको यूज़ करके आप अपने बालों की घर पे ही ट्रीटमेंट कर सकते हैं, ठीक है। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले और आप मेरी सारी वीडियो टाइम पे वॉच कर पाएँ, ठीक है। So now let's get started. So हमारी फर्स्ट रेमेडी है फेनुग्रीक सीड्स यानी कि मेथी दाना, जो हमारे किचन का एक ख़ास स्पाइस होता है। फेनुग्रीक सीड्स के हेल्थ बेनिफिट्स तो बहुत सारे हैं जो आप सब जानते हैं, लेकिन इसके साथ साथ ये हमारे बालों के लिए भी एक सुपर्ब इंग्रेडिएंट होता है। फेनुग्रीक सीड्स को हम as a complete hair care remedy भी बोल सकते हैं क्योंकि ये इन सारी प्रॉब्लम्स को अकेले ही फिक्स करने के लिए कैपेबल हैं अगर आप अपने हेयर केयर में फेनुग्रीक सीड्स को रिलीजियसली फॉलो करते हैं तो, ठीक है। नाउ इसको अप्लाई कैसे करना है अपने बालों पे, तो सबसे पहले आप अपने बालों की लेंथ के हिसाब से two to three tablespoon fenugreek seeds को ओवरनाइट के लिए सोक कर लीजिए और जब ये अच्छी तरह से सोक हो जाए तो इसके पानी के साथ इसको अच्छी तरह से ग्राइंड कर लीजिए। ग्राइंड करते टाइम फेनुग्रीक सीड्स थिक हो जाता है, इसलिए आप इसमें और भी पानी डाल सकते हैं या फिर आप इसमें curd का इस्तेमाल यानी दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपको और भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। इसको अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए और एक स्मूथ सा पेस्ट बना लीजिए। जब ये एक अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बन जाएगा तो अपने बालों पर अप्लाई करके एक से डेढ़ घंटा रहने दीजिए और एक से डेढ़ घंटा के बाद आप नॉर्मल शैम्पू से जो भी शैम्पू आप यूज़ करते हैं उससे अपना हेयर वॉश कर लीजिए। फेनुग्रीक सीड्स को आप हफ्ते में एक से दो बार अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट रेमेडी है onion juice यानी कि प्याज का रस। आई डोंट थिंक सो कि onion juice के बारे में आपको कुछ भी बताने की ज़रूरत है क्योंकि ये इतनी पॉपुलर Home Remedy है कि आप सब इसके बारे में ऑलरेडी जानते होंगे। onion juice को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से यूज़ किया जाता है, लेकिन जो सबसे सिंपल और बेस्ट तरीका है वो मैं आपको बताऊंगी कि आप इसको अपने बालों पे किस तरह से अप्लाई करेंगे कि आपके hair fall भी कंट्रोल होंगे और आपकी hair growth भी बूस्टअप होगी। तो सबसे पहले आपको लेना है एक मीडियम साइज़ का रेड या पर्पल कलर का ऑनियन। उसको अच्छी तरह से पिल ऑफ कर लीजिए, वॉश कर लीजिए और फिर चाहें तो आप इसको ग्रेट कर सकते हैं या फिर ग्राइंड कर सकते हैं। पर्पस ये है कि हमें इसका जूस चाहिए, ठीक है। तो किसी भी तरह से आप इसका जूस को निकाल लीजिए। उसके बाद आप इसमें ऐड करेंगे कोई भी हेयर ऑयल, चाहे आप coconut oil यूज़ करते हो, आमंड ऑयल यूज़ करते हो, उसको आप यहाँ पे वन टेबल स्पून ऐड करेंगे और वन टेबल स्पून आप इसमें ऐड करेंगे aloe vera gel. अगर आपके पास फ्रेश है तो आप फ्रेश यूज़ कर सकते हैं, नहीं है तो आप store bought aloe vera gel भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए ताकि ये एक सार हो जाए। उसके बाद आप अपने बालों को सेक्शनिंग करते हुए स्कैल्प में अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। onion juice को आपको सिर्फ अपने स्कैल्प में ही अप्लाई करना है, ठीक है।
सो इसका, इसको अप्लाई करने के बाद कम से कम एक से डेढ़ घंटा के लिए अपने बालों पर रखिए एंड then normal shampoo से जो भी शैम्पू आप यूज़ करते हैं उससे हेयर वॉश कर लीजिए। और ये जूस को आपको सिर्फ हफ्ते में एक बार ही अप्लाई करना होता है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी है एंड एक हफ्ते में अगर आप एक बार भी यूज़ करते हैं तो ये अपना रिजल्ट आपको दे देता है, ठीक है। नेक्स्ट रेमेडी है flaxseed. Flaxseed के ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, तो अगर आपको flaxseed के बारे में डिटेल में जानना है तो आप मेरी हेयर केयर की प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। Flaxseed एक बहुत ही माइल्ड होम रेमेडी होता है जो कि हर हेयर टाइप वालों के लिए बहुत अच्छा होता है, सूटेबल होता है। ऑल्सो इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, ठीक है। तो अगर आपके बाल बहुत ड्राई रहते हैं, फ्रिजी रहते हैं, अनहेल्दी से लगते हैं, या फिर आपके स्कैल्प में बहुत डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, आपकी स्कैल्प अनहेल्दी है, कोई भी आपके स्कैल्प में प्रॉब्लम चल रही है, तो उन सारी चीज़ों को फिक्स करने के लिए flaxseed एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। बहुत ही नेचुरल तरीके से ये आपकी इन सारी प्रॉब्लम्स को फिक्स कर देता है, ठीक है। तो अगर आप flaxseed को परचेज़ करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहां से बाय कर सकते हैं, ठीक है। Flaxseed जेल को बालों में अप्लाई करने के लिए सबसे पहले हमें flaxseed का जेल बनाना होगा। तो इसके लिए आप एक पैन में दो से ढाई ग्लास पानी ले लीजिए। उसके बाद आप इसमें ऐड करेंगे four to five tablespoon flaxseed. Flame बिल्कुल मीडियम रखिएगा जब आप जेल को बनाएंगे तो, ठीक है। और इसको flaxseed डालने के बाद आप कंटिन्यूसली स्टर करते रहिएगा ताकि flaxseed नीचे से जले या बैठे नहीं, ठीक है। चार से पाँच मिनट के बाद कुक करने के बाद आप देखेंगे कि flaxseed अपना जेल रिलीज़ करने लगेगा और इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी थिक होने लगेगी, जेल जैसा होने लगेगा, ठीक है। तो जब ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा और ऊपर झाग जैसा बन जाएगा तो आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए और फिर इसको ल्यूकवार्म करने के बाद आप इसको स्ट्रेन कर लीजिएगा, ठीक है। स्ट्रेन करने के लिए आप इस, इसमें मसलिन क्लॉथ का यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई भी ऐसा क्लॉथ जिसमें आसानी से जेल आप स्ट्रेन कर सकते हैं, वैसी क्लॉथ आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आप इसको कंप्लीट ठंडा मत कीजिएगा क्योंकि flaxseed जेल ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है और फिर इसको स्ट्रेन करने में प्रॉब्लम होगी, ठीक है। Flaxseed जेल को आप बना के पंद्रह से बीस दिन तक फ्रिज में रख के स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। तो आप एक बार चाहें तो ज़्यादा क्वान्टिटी में बना के रख लीजिए और हर हफ्ते आप अपने बालों पर इसे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसे आप एज it is भी अपने बालों पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो भी इंग्रेडिएंट स्क्रीन पे शो हो रहे हैं उसको अगर आप इस जेल में मिक्स करके यूज़ करते हैं तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है, ठीक है। ना इसको अप्लाई कैसे करना है, तो सबसे पहले आप इसे हेड वॉश करने से पहले अपने बालों पे, अपने स्कैल्प में अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। एक से दो घंटा रहने दीजिए, उसके बाद आप हेयर वॉश कर लीजिए, ठीक है। ये एक बहुत ही माइल्ड होम रेमेडी है, इसीलिए हर कोई इसको यूज़ कर सकता है और हफ्ते में आप इसको दो बार अपने बालों पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट रेमेडी है एग यानी कि अंडा। अंडा हमारे बालों के लिए बहुत अमेजिंग इंग्रेडिएंट होता है। अगर आप चाहते हैं अपने बालों को नेचुरल तरीके से सिल्की स्मूथ शाइनी करना, अगर आपके बाल बहुत ड्राई हैं, फ्रिजी हैं, तो एग के यूज़ से ये आपके बालों की ड्राइनेस को ख़त्म करता है, फ्रिज को कंट्रोल करता है, ऑल्सो ये एक रिच सोर्स होता है प्रोटीन का और प्रोटीन हमारे बालों की ग्रोथ के लिए और हमारे बालों की थिकनेस के लिए बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है, इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी। तो बहुत सारे लोग एग का इस्तेमाल नहीं करते हैं क्योंकि इसकी स्मेल की वजह से। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरह से यूज़ करेंगे एग को जिससे कि इसकी स्मेल आप बहुत हद तक कम कर देंगे, ठीक है। तो आपको लेना है यहाँ पे एक अंडा, ठीक है। उसके बाद आपको उसमें ऐड करना है curd यानी कि दही, ठीक है। फोर से फाइव टेबल स्पून या फिर आप अपने बालों के लेंथ के हिसाब से यहाँ पे आप दही ले सकते हैं। उसके बाद आप इसमें कोई भी एसेंशियल ऑयल जिसकी स्मेल आपको अच्छी लगती है वो एसेंशियल ऑयल आप यहाँ पे फाइव से सिक्स ड्रॉप डाल लीजिए, ठीक है। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए ताकि ये एक स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। एंड then इसे आप अपने पूरे स्कैल्प में बालों के लेंथ में अच्छे से अप्लाई कर लीजिए और कम से कम दो घंटे तक अपने बालों पर रखिए। उसके बाद आप शैम्पू से हेयर वॉश कर लीजिए, ठीक है। इस egg hair mask को आपको सिर्फ मंथ में दो बार ही अप्लाई करना है, ठीक है। नेक्स्ट रेमेडी है राइस वाटर। राइस वाटर बहुत अलग अलग तरीके से प्रिपेयर किया जाता है, लेकिन जो सबसे इजी और आसान तरीका है वो मैं आपको बताती हूँ। जिस तरीके से हमारे घरों में चावल बनता है आप उसी तरह से तरीके से चावल को प्रिपेयर कर लीजिए। चावल बन जाने के बाद जो मांड बचता है उसको आप स्टोर कर लीजिए। राइस वाटर ये बहुत ही अमेजिंग होता है हमारे बालों के लिए। अगर आपको बालों की डेंसिटी को इंक्रीज़ करना है, बालों में वॉल्यूम लाना है, थिकनेस लाना है, शाइन लाना है, तो उसके लिए राइस वाटर एक अमेजिंग ऑप्शन है। तो यहाँ पे आपको अपने बालों के लेंथ के हिसाब से approximately two to three glass rice water ले लीजिए, मांड ले लीजिए और उसको अपने स्कैल्प, अपने बालों की लेंथ में अच्छे से अप्लाई कर लीजिए और एक घंटा रखिए। उसके बाद आप शैम्पू कर लीजिए, ठीक है। राइस वाटर आप सिर्फ हफ्ते में एक बार ही अप्लाई करेंगे एंड ट्रस्ट मी इसके रिजल्ट से आप भी बहुत ज़्यादा खुश होने वाले हैं। एंड हमारा लास्ट रेमेडी है curd यानी कि दही। दही एक नेचुरल होम रेमेडी है, नेचुरल हेयर कंडीशनर है। अगर आपके स्कैल्प में बहुत डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, ईचिंग है, किसी भी तरह का इन्फेक्शन है, फंगल इन्फेक्शन है, तो उसके लिए curd बहुत हेल्पफुल होता है। अगर आपके बाल बहुत ड्राई हैं, फ्रिजी हैं, अनहेल्दी से लगते हैं, तो curd आपके बालों को डीपली कंडीशन करता है, आपके बालों को हाइड्रेट करता है और फ्रिज को बिल्कुल ख़त्म कर देता है, ठीक है। ऑल्सो curd चूँकि एक नेचुरल हेयर कंडीशनर भी है, तो अगर आपको बालों में शाइन चाहिए, स्मूथनेस चाहिए, सिल्कीनेस चाहिए नेचुरल तरीके से, तो curd आप ज़रूर यूज़ कीजिए, ठीक है। इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड करेंगे हनी यानी कि शहद। हनी एक नेचुरल ह्यूमेक्टेंट है, नेचुरल मॉइस्चराइज़र होता है हमारे स्किन, हमारे बालों के लिए, जो कि अगर आप curd के साथ मिक्स करके अपने बालों पे अप्लाई करते हैं तो ये आपके बालों की हेयर ड्राइनेस जो हो रही है उसको ये कम्प्लीटली फिक्स कर देता है, फ्रिज को ये कम्प्लीटली हटा देता है। तो यहाँ पे आपको अपने बालों की लेंथ के हिसाब से curd लेना है और फिर उसमें आपको ऐड करना है वन टेबल स्पून हनी और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद हेड वॉश करने से पहले अपने बालों पे as a pre hair mask आप इसको अप्लाई कर लीजिए। एक से दो घंटा आप अपने बालों पे रखिए, उसके बाद हेयर वॉश कर लीजिए, ठीक है। तो ये एक बहुत ही नेचुरल रेमेडी है जो कि आप इसको हफ्ते में एक से दो बार अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है।
सो, ये कुछ बहुत ही सिंपल और आसान सी Home Remedies है जिसको यूज़ करके आप अपने बालों में चल रही प्रॉब्लम्स को बहुत ही आसानी से फिक्स कर सकते हैं, अपने बालों की ट्रीटमेंट कर सकते हैं और अपने हेयर हेल्थ को बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हैं। सो आई रियली होप कि ये सारी रेमेडीज़ आप लोगों के लिए भी उतना ही ज़्यादा हेल्पफुल हो। सो, इन सारी रेमेडीज़ को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और यूज़ करने के बाद अपना फीडबैक, अपना रिजल्ट मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। सो या मैं जल्द मिलती हूँ अपने न्यू वीडियो के साथ। टिल then, अल्लाह हाफिज़।